अज़ नीबू मिर्ची का अचार बनाएंगे आए श्टार करते हैं अब हम नीबू का रस निकालेंगे इस तरह से नीबू का रस निकाल लिया है मैंने अब आदे नीबू करेबन इसमें डालूँगे मैं इस तरह से निकाल लेंगे इस तरह से निकाल लेंगे और इसको इसमें डाल दूँगे अधि नीबू डाले मैंने आधिर रख लिये अब इसमें अरी मिर्चे डाल देंगे अब इसमें मासाला डालेंगे यह चम्मच के साइज लिये मैंने आदा चमच काला नमक, आदा चमच सादा नमक, आदी चमच लाल मिर्ची, वन फोर चमच हल्दी, आदा चमच जीरा, आदा चमच सोंग, वन फोर चमच हीम, अगर भूम मिला देंगे, अब इन नीबू को गलने में दो-तीन दिन लगते हैं, वैसे ताजा-ताजा भी खा सकते हैं हरी मिर्ची, बारिश के मुसम में हरी मिर्ची दीबू की बहुत अच्छी लगते हैं, यह हमारे नीबू मिर्ची बनके तयार हो गए हैं, अब इसे बनाईए, खाएए और इसका अन अपनो प्लेम